प्रजल मोबाइल अब पहली वार फाइनेंस कार्ड बिलकुल मुफ्तवन बैन बिना किसी शुलके के और दो साल की वारेंटी सभी मोबाइल पर बड़ा बाजार राम प्याओ के पास सागर मद्ध प्रदेश खेट में भैस चराने को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया जो इतना बढ़ा की गोली तक चल गई जिसमें एक ब्यक्ती गोली लगने से गंवीर गायल हुआ घटना च्छतर पुरजिले के बक्सवाह थाना इलाके के महूटा गाउं की है बताया जा रहा है कि खेट में खड़ी फसल में भैस चराने को लेकर दो पक्षों में विवाद हुआ था जिसमें एक पक्ष को द्वारा दूसरे पक्ष पर गोली चला दी जिसमें जमना प्रसाद यादव को गोली लगने से बो गंवीर गायल हुए इस बात के खबर लगते ही बक्सवाहा पुलिस मौके पर पहुँची जिसके बाद घायल को सामू दायक अस्पताल लाया गया था जिसे प्राथ में किलाज के बाद जिला अस्पताल रैफर किया परीजनों से मिली जानकारी के मताबिक सुरेश यादव, अकलू यादव और ओमकार यादव निवासी महूटा दौरा गोलिया चलाई गई घायल को दमो भेजा था लेकिन उसकी हालत गंवीर होने पर दमो से जबल पुर रैफर कर दिया था जहां फिलहाल उसकी हालत नाजुब बताई जा रही है बक्सवाह अस्पताल के बी-एमो डॉक्टर लले तौपाध्याय का कहना है कि घायल जिसकी हालत गंवीर थी उसका इलाज कर रैफर किया था जानकारे के मताबिक मामले में F.I.R. दर्जकर पुलिस ने विवेचना शुरू की है खाबर लिखे जाने तक आरोपी पुलिस की पकड़ से दूर थे जमना यादाव का हुआ है गोली मारी किसमें पर रहा है तो हमाइरे में बहुता ग्राम से अभी एक केस आया हुआ है 63 यार ओल्ड परसन है जिसके पैर में गोली लगने की संभावना समझ में आ रही है उसके लिए और किलियर किया जा रहा है अभी चुकि उसके लिए इंजुरी बहुत सीवियर है इसलिए उसके लिए परात्मे को उप्चार के उपरां ततकाल जिला स्पताल के लिए रिफर कर दिया है ताकि आगे चलगे उसका उपरेशन वगेरा संभाव हो सके सजल मोबाइल अब पहली वार फाइनेंस कार्ट बिलकुल मुफ्तवन बैन बिना किसी शुलके के और दो साल की वारेंटी सभी मोबाइल पर सभी तोक रेट पर मोबाइल उपलब्द सिर्फ सजल मोबाइल पर हमारा पता है बड़ा बाजार रामप्याव के पास सागर मद्ध्रदेश हमारा नमबर है 9753851640